Welcome back friends, V L W की क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं। कंप्यूटर के पांच लेक्चर्स अपलोड कर चुका हूं। आज जो पांचवा लेक्चर था, फिफ्थ लेक्चर जो कंप्यूटर का इंटरनेट के ऊपर था, उसी इंटरनेट के ऊपर हम एमसीक्यू लेकर आए हैं। तो इसका हमें इस लेक्चर का नाम जो रखा है वो है एमसीक्यूज और लेक्चर फाइव। तो लेक्चर फाइव पहले आपको देखना पड़ेगा कि इंटरनेट को समझना पड़ेगा, उसको पढ़ना याद करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये आप क्वेश्चन अटैम्प्ट करना। अगर आप पहले अटैम्प्ट करोगे तो फिर भी अच्छी बात है, फिर आपको क्या करना है, फिर वो इसको देखने के बाद आपको जाकर पाँच में देखो, पहले देखोगे या बाद में, दोनों बराबर बात है, लेकिन आपको लेक्चर नंबर फाइव भी देखना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको इंटरनेट का जब जो टॉपिक है इंटरनेट का वो पूरा क्लियर होगा। चार से पाँच क्वेश्चंस इंटरनेट के टॉपिक से पूछे जा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, which of the following is not search engine. तो आपको वो सारे क्वेश्चन जो हमने फिफ्थ लेक्चर में कवर किए थे, तीस से चालीस क्वेश्चन उस पर होंगे और दस पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होंगे जो रह गए थे और हम वो एमसीक्यूज़ के थ्रू कवर करने की कोशिश करेंगे ताकि कोई कसर ना रहे आपकी टॉपिक इंटरनेट में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि is not a search engine, इनमें से सर्च इंजन कौन सा नहीं है, ठीक है, जल्दी से आंसर करें, सर्च इंजन कौन सा नहीं है। वेरी गुड, विंडो जो है ये एप्लीकेशन है, सर्च इंजन नहीं है, ये तीनों सर्च इंजन हैं। Okay okay so the next is full form of H T M L. जल्दी से बताएं एच टी एम एल की फुल फॉर्म क्या है? Hyper text markup language. Very good very good. Okay जल्दी चलें। वेरिफिकेशन ऑफ, ये क्वेश्चन नया है, verification of login name and password is known as, it is known as authentication. Okay, जो नया क्वेश्चन है वो आप साथ में देख याद कर लें, जो हमने लेक्चर में नहीं कर पाए तो वो भी हमने ऐड किया यहाँ पर, तो ये आपने नया क्वेश्चन देखा है। Moving from one website to another is called, एक वेबसाइट से हम दूसरी वेबसाइट में मूव करते हैं तो इसको हम कहते हैं that is called browsing. Very good. Okay, a computer on internet, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। A computer on internet is identified by, computer internet पे आइडेंटिफाइड होता है by by its I P address. Very good. Okay, the computer jargon, ये क्वेश्चन नया है। डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म तो आपको पता है, लेकिन आजकल डब्ल्यू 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 भी आता है और that is जो फोर्थ नंबर पे डब्ल्यू है उसकी फुल फॉर्म आप वर्ड याद रखना है। वर्ल्ड वाइड वेब तो आपको पता है, जो फोर्थ नंबर पे है इसका मतलब है worm, it is world wide web worm. Okay, ये आपको याद रखना है।
Which of the following is correct format of email address. Email का क्वेश्चन बीच में आ गया है, ईमेल हम अलग से भी पढ़ेंगे, फिर भी आप जल्दी से देख लेते हैं। आपको पता होगा ईमेल जैसे मेरा है J K S S B J K S B study fast at the rate of Gmail dot com. तो पहले तो नाम आता है नेम, फिर आता है एट the rate of, फिर जी मेल डॉट कॉम, जी मेल है जो भी है आपका वेबसाइट का नाम, फिर डॉट इन्फो है, डॉट कॉम है, जो भी है, लेकिन एट the rate of पहले आता है। देखो तो ये इसमें दो बार एट the rate, इसमें एट the rate है ही नहीं, इसमें भी है ही नहीं, ठीक है। सिंपल वैसे एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन पता होता है ना, वो भी आप उसके थ्रू भी आंसर कर सकते हो। देखो सारे काम आपको पढ़े हुए क्वेश्चंस नहीं आते, एलिमिनेशन मेथड का आपको पता होना चाहिए, एक सिक्स सेंस होती है ना, वो होनी चाहिए आपके अंदर। और ये कैसे आएगी, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन किया करो। H T M L is use to create hypertext markup language, किस लिए यूज़ होता है, जल्दी से बताएं, क्या चीज़ बनाने के, वेब पेजेस, वेब पेजेस बनाने के काम आता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। H T M L use to create web pages. Okay, free of cost repair of software bug available at internet is cost is called. तो जो सॉफ्टवेयर रिपेयर होता है फ्री ऑफ कॉस्ट इंटरनेट पे अवेलेबल है, that is called, इसको क्या कहते हैं, it is called patch. थोड़ा सा अजीब क्वेश्चन है, अगर ज़्यादा टफ पूछे तो इस तरह का क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, अदरवाइज जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं मैं आपको साथ में बता दूंगा। To join the internet the computer has to be connected to a, internet को ज्वाइन करने के लिए कंप्यूटर को पहले कनेक्ट होना चाहिए किसके साथ, सिंपल सी बात है, जो इंटरनेट को प्रोवाइड करेगा, तो internet service provider I S P, internet service provider से कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है। ओके सो the next, देखो ये आपको बता दूं, टफ आपको शायद लग रहे होंगे कुछ क्वेश्चंस, तो ये इंटरनेट का टॉपिक थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है as compare to other topic, लेकिन सॉफ्टवेयर अब देखें, सॉफ्टवेयर में भी थोड़ी सी टफ चीज़ें हैं, हम नेक्स्ट सॉफ्टवेयर को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो which protocol assign I P address to the client connected to the internet, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट है। एक स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटोकॉल होता है which is assign I P address, जो I P address assign करता है टू the client. ये क्वेश्चन ही सीधा याद रख लो, कंफ्यूज नहीं होना। Connected in the internet, it is D H C P. तो इसकी फुल फॉर्म क्या है कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं अगर आपको पता है। ओके, नहीं तो आपको बता देता हूँ यहाँ पर एक्सप्लेनेशन इसकी फुल फॉर्म पहले दे रहे हो, domain host control protocol D H C P की फुल फॉर्म है। तो वीडियो पास करके इसको आप रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। Okay, which protocol use for browsing website, तो इसका आंसर विजिबल हो गया है, सॉरी टू सेड, लेकिन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा protocol browsing website, website को ब्राउज करने के लिए सबको पता होगा नहीं यार, ये कि एच टी टी पी ही है साइट जिसको हम वेबसाइट ब्राउज करते हैं, तो ये वहाँ पर आ जाता है। H T T P hypertext transfer protocol, browsing website के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, H T T P.
Okay, which is not a browser, browser कौन सा नहीं है? सर्च इंजन का क्वेश्चन मैंने पूछ लिया है, ब्राउज़र का पूछ रहा हूँ, ब्राउज़र कौन सा नहीं है इसमें? तो आपको बता दूं गूगल जो है ये ब्राउज़र नहीं है, तो क्या है ये? ये है सर्च इंजन। ओके, बाकी तीनों के तीनों जो है ये ब्राउज़र्स हैं और ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। Okay, what is not the search engine, तो ये इनमें से आप बताएं सर्च इंजन कौन सा नहीं है। अल्विसा, गूगल, याहू ये सर्च इंजन है, लेकिन फेसबुक जो है ये सर्च इंजन नहीं है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। Maximum speed of modem, modem की मैक्सिमम स्पीड जो है ये क्वेश्चन शायद ना पूछा जाए, छवंजा के बी पर सेकेंड्स होती है। Which protocol, ये क्वेश्चन आपको बता दिया है, रिपीट भी किया है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्राउजिंग वेबसाइट के लिए जो प्रोटोकॉल यूज होता है that is H T T P. Okay, don't forget this question. And the question here comes the important and the most important question, the size of I P version four. वो वर्जन फोर और सिक्स दोनों का साइज मैंने आपको बताया था वीडियो में, तो होपफुली आपको याद होगा। सॉरी, तो ये आप देखें और जल्दी से आंसर करें, इसका राइट आंसर क्या रहेगा। थोड़ा सा यार मोबाइल हैंग कर रहा है, मोबाइल नया लेना पड़ेगा। ओके, सो बत्तीस बिट इसका आंसर विजिबल ही हो गया है कुछ क्वेश्चंस का, sorry sorry for that. But ये I P version four का जो साइज़ है बत्तीस बिट होता है, ये आपको याद रखना है। Which of the following is use to write the web pages, देखो अभी क्वेश्चन ऊपर आया था उसको उल्टा करके डाला हुआ है। वेब पेजेस को लिखने के लिए कौन सा यूज़ होता है यहाँ पर प्रोटोकॉल, तो जल्दी से आप बताएं। यहाँ पर यूज़ होता है H T M L, hypertext markup language, ठीक है, वेब पेजेस को लिखने के लिए। Don't get confuse, बहुत सिंपल और दो बार ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब web address is called, अब web address is a web address, web address किसको कहते हैं मैं आपको बताया अभी था, वेब एड्रेस कहते हैं। यहाँ पर तो ऑप्शन ही अजीब हैं, एक ही सामने आपको पता चल रहा है, यू आर एल को वेब वेब एड्रेस कहते हैं, U R L uniform resource locator, web address. Okay, so the next is here standard protocol, standard protocol of internet, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल मैंने आपको कहा था, standard protocol of internet, it is T C P I P, transmission control protocol, internet protocol. T C P I P जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है इंटरनेट का, ये आपको याद रखना है। ओके, आगे चलते हैं। The email component of Internet Explorer is called, जो ईमेल कंपोनेंट है इंटरनेट एक्सप्लोरर का, Internet Explorer is called, it is Outlook Express. ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, अकाउंट असिस्टेंट पंचायत हमारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा हुआ था।
Okay, H T T P S, तो यहाँ पर एच टी टी पी आपने सुन लिया, आजकल बड़ा ही ये हो गया सिक्योर, तो इसलिए H T T P S यहाँ पर यूज़ होता है, hyper text transfer protocol secure, ठीक है। एस की फुल फॉर्म पूछिए यहाँ, एस का मतलब है सिक्योर। ओके, अब ये फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ इस टॉपिक से फुल फॉर्म कंप्यूटर के एग्जाम पच्चीस में से आपको छः या सात एब्रीवेशन यानी फुल फॉर्म होंगी, ये आपने याद रखना। और इंटरनेट जो टॉपिक है इसमें से सबसे ज़्यादा फुल फॉर्म्स यहाँ पूछी जाती है। S M T P stands for simple mail transfer protocol, very good. Okay, what is the use of Usenet is not important, इसको छोड़ो। I P address version six जो है इसका साइज़ बता दें। फोर का तो बत्तीस बिट आपने बता दिया, सिक्स का साइज़, अब ये सिक्स वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा, फोर का तो अब नहीं पूछा जाएगा, सिक्स का पूछा जा सकता है, सॉरी सिक्स का पूछा जा सकता है। तो it is about कितना है, एक सौ अट्ठाईस बिट। कहीं मैं कंफ्यूज तो नहीं हो गया? अगर मैं गलत हूँ तो बता देना, क्योंकि वीडियो बनाते हुए बड़ा प्रेशराइज हो जाता है इंसान। ऑफलाइन हो, सामने बंदा बैठा हो तो एक एक बातें बंदा बताता है, वीडियो में बंदे को प्रेशराइज होता है, पीछे से आवाज़ आ जाएगी, दरवाज़ा खोल देगा कोई, दरवाज़ा खड़का देगा, जहाज़ आ जाएगा, तो ये बड़ी सारी चीज़ें होती हैं, इसलिए कभी कभार कुछ आगे पीछे हो जाता है, दिमाग ख़राब, तो सॉरी फॉर that हो जाता है भाई, इतनी टेंशन नहीं लेनी है। A simple protocol use to fetching email from mail box, तो मे मेल बॉक्स ईमेल को फेच करने के लिए प्रोटोकॉल यूज़ होता है, वो आपको याद रखना पोप थ्री, ठीक है, पोप थ्री याद रखना है मेल फेचिंग के लिए। And the internet standard is, internet का जो स्टैंडर्ड है that is M I M E, तो ये ऐसे ही याद रख लो, इतनी समझ की बाहर है ये। कुछ चीज़ें इंटरनेट की नहीं ज़्यादा समझ आ पाती तो उसको इस तरह से भी माइंड में रखा करो, कहीं क्वेश्चन आ जाए तो आप सॉल्व कर सको। Host on the internet find another host by its, तो ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है और बहुत इंपॉर्टेंट है। A host on internet is find another host by its I P address, तो अलग अलग तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जाता है। F T P stands for, sorry used for, stand for तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, लेकिन यूज फॉर मैंने आपको बताया था F F T P, F T P F T P F T P का मतलब है यहाँ पर किस लिए यूज़ होता है, दोनों के लिए, अपलोडिंग एंड डाउनलोडिंग। तो इसका आंसर क्या होगा, सी, अपलोडिंग फाइल्स और डाउनलोडिंग फाइल्स भी यूज़ होता है ये protocol F T P. The first page that you normally view at the website, website का जो फर्स्ट पेज होता है ना उसको क्या कहते हैं, जल्दी से बताएं, उसको कहते हैं होम पेज। Very good. तो आप पता नहीं थके थक गए, मैं तो थक गया भाई। एक तो आवाज़ आप बोलते कम आती है भाई, मेरा गला फट गया यार बोल बोल के, क्योंकि मोबाइल का माइक ख़राब हो चुका है। बस दस हज़ार कहीं से आ जाए, पंद्रह हज़ार मोबाइल ले लेता। Which are the following networking, आपको इतना सस्ता मोबाइल आईफोन का दौर है, क्या करें भाई। Which of the following networking solution is suitable for networking and building. देखो आपको मैंने पैन, लैन, वैन, मैन सारे बताए थे, चारों ही एग्जाम्पल्स। तो आपको बिल्डिंग, एक बिल्डिंग के अंदर कौन सा नेटवर्क होता है, That is local area network, LAN building के अंदर पूछा है, ठीक है, ओके। तो आगे चलते हैं। In reality internet protocol recognize only, फिर से फिर से फिर से एक ही क्वेश्चन को अलग तरीके से पूछा जाता है, और ये जो प्रो इंटरनेट प्रोटोकॉल है रिकॉग्नाइज करता है I P address को। ओके, वेरी गुड, आगे चलते हैं। आ, हो गया। The process of keeping addresses in memory for future use, this is not important question, तो इसको कहते हैं आपको यहाँ पर कैचिंग, लेकिन ये ज़्यादा हाई लेवल का क्वेश्चन हो जाता है। तो the first network that planted the seed of internet is also important question, पहले ही वीडियो में स्टार्टिंग में आपको बताया था। तो इसको कहते हैं that is ARPANET, advance research project agency network. Very good, advance net का नेटवर्क है, बाकी याद रखना है advance research project agency network. Okay, the equipment needed to allow home computer to connect to the internet is called. अपने होम का पीसी, जो अपना पीसी है, पर्सनल कंप्यूटर है, उसको अगर अपने नेटवर्क इंटरनेट से कनेक्ट करना है तो उसके लिए आपको क्या चाहिए होगा? Very important question and you need modem. Modem की फुल फॉर्म बता दो, मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर। Very good. और ये कौन सी device? It is both input as well as output की तरह एक्ट करती है। Each I P packet must contains, जो I P packets होता है ना, जो इंटरनेट प्रोटोकॉल जो होते हैं टी सी पी I P, वो जो कोई मैसेज सपोज हम सेंड करते हैं वो और वो पैकेट्स में कन्वर्ट होता है, फिर जाकर वो आगे जाता है, फिर वहाँ पर वापस मैसेज में कन्वर्ट हो जाता है सिक्योरिटी के लिए। तो ये I P packets होते हैं, इसमें क्या चीज़ होती है? एक इसमें होगा सोर्स और दूसरा होगा डेस्टिनेशन का address. It is source and destination addresses, ठीक है। Okay, next, which of the following is required to create the H T M L document? H T M L document को क्रिएट करने के लिए टेक्स्ट एडिटर चाहिए होता है। It is not much important. Which of the following domain, domain आपको मैं बताया था, डोमेन से क्वेश्चन ज़रूर आता है इंटरनेट से, तो डोमेन आपको मैंने बताया था, जल्दी से बताएं प्रॉफिट बिजनेस के लिए कौन सा डोमेन यूज़ होता है? प्रॉफिट बिजनेस, प्रॉफिट बिजनेस, ठीक है, जल्दी से बताएं। Commercial dot com profit profit business के लिए। अगर आपको पूछा जाए नॉन प्रॉफिट तो कौन सा बताओगे नॉन प्रॉफिट बिजनेस के लिए, ऑर्गेनाइजेशन या बिजनेस के लिए? तो नॉन प्रॉफिट के लिए O R G dot O R G और डॉट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो कमर्शियल जो होता है dot com dot com profit business के लिए, तो ये आपने याद रखना है। And dot E D U education, dot military military और नेटवर्क नेटवर्क, तो ये आपको पता है। दो ही मैंने इंपॉर्टेंट। आर्पानेट स्टैंड फॉर, अभी थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ, ARPANET stand for advance research projects agency network, C option is right.
Okay, equipment needed to allow home computer, तो ये फिर से रिपीट हो गया, जल्दी से आंसर कर दो, क्या चाहिए होता है? Modem. Very good. So this is all about. ये ऑलमोस्ट फिफ्टी क्वेश्चंस हमने कवर कर दिए आज के लिए। होपफुली आपको इंटरनेट का टॉपिक क्लियर हो गया। लेकिन भाई साहब इतने जल्दी नहीं आप इसको क्लियर समझना, जितना हमने अभी तक पढ़ा है, यानी जो इंटर इंट्रोडक्शन से लेकर हिस्ट्री, जनरेशन्स, और जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो है मेमोरी और इंटरनेट, मेमोरी और इंटरनेट और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। जो मेन टॉपिक है वो आपके पांच हैं। पहले तो बेसिक इंट्रोडक्शन वाला वीडियो था जिसमें हिस्ट्री, अपना जनरेशन वगैरह, उसके बाद मेमोरी एक बड़ा टॉपिक है, इंटरनेट एक बड़ा टॉपिक है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस बहुत बड़े टॉपिक है। ये चार पांच टॉपिक जितने आपने पढ़ लिए हैं ये सारे आप बुक से रीड करें, ठीक है। अरिहंत की बुक से ज़रूर रीड आउट करें, वीडियो भी देखें लेकिन साथ में बुक भी पढ़ते रहें और एम सी क्यू अपनी तरफ से गूगल पर जाकर सर्च करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें ताकि हम एक अच्छे तरीके से प्रिपरेशन लेकर आगे चलते जाएं, ठीक है। जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर दोनों को हम लेकर चल रहे हैं और जो अपना रीजनिंग और मैथमेटिक का पोर्शन है उसके लिए आपको चैनल मैंने सजेस्ट किया था पिछली वीडियो में, आप जाकर देख सकते हो। इंटरनेट वाली वीडियो में चैनल का डिस्क्रिप्शन में लिंक है और टेलीग्राम आप ज़रूर ज्वाइन करें ताकि जो पी डी एफ वगैरह आपको प्रोवाइड की जाती हैं वो आपको मिल सके। ज्वाइन the Telegram जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.